करे केंद्र बंध है जिसे हम लोग का भान वेचने में दिक्टत है इसे ए थाजार रुपे से जारे सो रुपे सकीलो ले रहें उसे हम लोग का करे केंद्र बंध है इस वोजे से हम लोग को बहुत दिक्कत आ रही जिसे हमारा ये भाज़पासकार्ट कानाथ अधि सतरह सो रुपे उंकल धान खिसानों पालिया जाएगा और इसमें हम लोग के बहुत विक्कत है एक महीने से उपर हो गया धान की फसले कटे गुई जिसे कोई करक के अंदर खुला नहीं है जिले क्या परिशानी हो रही इससे बर्शानी बहुत कुछ है जिसे पबलिक का धान तो नहीं कि जा रहा है बनीअ होनी ने पोने रुपे कि लो दान ले रहे हैं एक हजार रुपे कि लो रहा है तो मुशिय किसाने का नुखसान है जिसे करक के अंदर खुला नहीं है द्धान देखिए जो है आपके सामने पड़ा हुआ है बनिया कह रहा है कि हम जो है 1500 रुपय लेंगे लेवी एक भी नहीं चला है कि एक डूबर से चलू होने वाला था अब बताईए हम लोग कहां जो है धान बेचे किसान की जो है दुरगत है यह हम लोग के गाड़ी कमाई सेंटर में पूला है कि अब हमहारे बघल में खुलने वाला था भी नहीं फुला है करें तो इस पर अपना धान के जो हैंि अब देखिए आपके सामने पड़ा हुआ है बनिया भी नहीं ले रहा है सब्सक्राइब कोई मर्सा दिखाई नहीं दे रही है, कोई प्रेशर नहीं है सेंटरों पे, आखिर सेंटर क्यों नहीं खुल नहीं सब्सक्राइब को इसका तो पता होगा, सेंटर खुले है या नहीं खुले है, नहीं सब परेशानी है पिचानों को, पिचानों की बात कोई दुने वाला दिख नहीं रहा है, नहीं ऐसा नहीं है, एक नमंबर से धान खरीद हमारे जनपद में शुरू होने का तीथी निर्धा सब्सक्राइब को इसमें से चुकि जो सची वगरा है यह अरताल पर चल रहे थे तो उनके केवल केंदर जो 30 केंदर हैं वो प्रभावित थे, आठ केंदरों पर हमारे खरीद हो रहे थी और बरतमान में उनका जो हरताल है समाप्त हो चुका है और इसमें हमारे पास 15 सेंटर जो PCF के जो लोग अरताल थे वो भी खरीद हुई है और आठ सेंटर जो हमारे खाद विवार के हैं और एक एक गुरु का है इन तीनों पर खरीद हो रही है अभी वरतमान में हमारा 178 मिट्रिक टन खरीद हो चुका है यह भी स्तारिक तक और इसको हम लोग जो हमारा की जो लच्छ हमारा 45,000 मिट्रिक टन है इसको हम लोग पून करने का पूरा प्रयास भी करेंगे और करेंगे भी